नमस्कार।
नमस्कार।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम आदित्य आनंद है।
ठीक है, आदित्य आनंद जी है ना? कहाँ से हैं आप?
मैं बिहार से हूँ।
बिहार से हो आप। आपने कब कंसल्ट किया था सबसे पहले, याद है आपको?
सबसे पहले 2020 में मैंने कंसल्टेशन लिया था।
इसके बाद फिर थोड़े से ट्रीटमेंट में गैप्स अपने रहे और अभी आप मुंबई आए थे है ना, पंचकर्म कराने 20 तारीख को आए थे।
हाँ हाँ। हाँ। हाँ बीस तारीख को।
ठीक है, क्या तकलीफ थी आपकी?
मेरी तकलीफ थी, मुझे डाइजेशन का प्रॉब्लम था, स्ट्रेस का प्रॉब्लम था और नींद नहीं आ रहा है इसका प्रॉब्लम था और पैर में जलन ये सब और एसिडिटी खट्टी डकारें ये सब थी और पेट में थोड़ा दर्द रहता था, ये सब बाल झड़ने का प्रॉब्लम, शरीर सूखने का प्रॉब्लम, ड्राइनेस अंदर से और बाहर से दोनों ये सब प्रॉब्लम थी मुझे।
हम्म हम्म ये सब कैसे शुरू हुआ था आपको?
ये सब करीबन चार साल पहले ही शुरू हुआ था। पहले मैं जब कोटा में था तो वहाँ पे खाने का बहुत आदत था कि रात में ही खा लेना, किसी टाइम पे खा लेना, किसी टाइम पे खा लेना, तो वो फिक्स नहीं था टाइमिंग, तो उस कारण वहाँ पे थोड़ा डाइजेशन का इशू शुरू हुआ था और बाल झड़ने का वहाँ पे, और कुछ एक दो साल के बाद फिर ड्राइनेस ये सब स्टार्ट हुआ था।
हम्म। हम्म।
तो चार साल पहले करीबन ड्राइनेस ये सब स्टार्ट हो गया था और बाल ड्राइनेस, हाँ, तो ड्राइनेस करीबन चार साल पहले ये शुरू हुआ।
क्या हुआ था? ड्राइनेस, ड्राइनेस आपको शुरू हुआ था। हाँ।
तो उस टाइम मैं जियो आयुर्वेदा ये से यहाँ से कंसल्टेशन लिया था और तो वहाँ से थोड़ा रिलीफ मिला था कुछ दिन के लिए, लेकिन फिर से वो स्टार्ट हो गया था। तो फिर मैं यहाँ के बारे में जाना तो यहाँ से फिर कंसल्टेशन लेना स्टार्ट किया। तो अभी इस चिकित्सा के बाद अभी थोड़ा आराम।
हम्म ये क्लिनिक के बारे में कैसे पता चला था आपको?
ये मेरे भैया मतलब देखते रहते थे ऑनलाइन कहाँ बेटर रहेगा, कहाँ बेटर रहेगा, तो आ, इस यहाँ के बारे में पता चला था उनको यूट्यूब के माध्यम से।
यूट्यूब के माध्यम से। ठीक, तो आपने बहुत सारी तकलीफ बोली थी, जैसे कि भूख नहीं लगती थी, एसिडिटी, स्किन ड्राई, बाल झड़ना, पतलापन।
हाँ।
आपने बोला था सिर में कभी-कभी बहुत दर्द होता था, तो उन चीज़ों के लिए आपको हमने वमन कराया था, राइट?
हाँ। हाँ।
क्या क्या किया था वमन के पहले, याद है कुछ आपको?
हाँ, वमन के पहले पाँच दिन का जो प्रक्रिया होता है घृतपान का, वो किया था मैंने।
हम्म, तो वो घी कितने दिन पिया था आपने?
वो पाँच दिन पीने के बाद एक और दिन जरूरी लगा, तो छठे दिन फिर से घृतपान, छः दिन घृत।
छः दिन घी पिया था। कितना कितना घी पीते गए थे आप?
पहले दिन तीस एम एल, दूसरे दिन साठ एम एल, तीसरे दिन नब्बे एम एल, चौथे दिन एक सौ बीस, पाँचवें दिन डेढ़ सौ एम एल और छठे दिन ढाई सौ एम एल।
ढाई सौ एम एल। इतना ज़्यादा आपने घी पिया था। तो घी पीते समय क्या एक्सपीरियंस था आपका?
पहले दिन तो नॉर्मल था, पहले दिन नॉर्मल मोशन हुआ तो उसमें घी का आया थोड़ा, और दूसरे दिन आ, दूसरे दिन कोई दिक्कत नहीं थी, आराम से पी लिया। और तीसरे दिन थोड़ा भूख लगना कम हो गया था, मतलब घी पीने के बाद। चौथे दिन भी काफ़ी भूख नहीं लगा, तो उस दिन कुछ खाया नहीं दिन भर।
और पाँचवें दिन फिर उस दिन ही भूख नहीं लगी तो शाम को भूख लगी तो शाम में थोड़ा खाया और छठे दिन फिर यहाँ पे खाया।
ठीक। घी हजम एक बार आप लेते थे तो कितने टाइम के बाद वो हजम होता था या भूख लगती थी, कुछ पता है?
पहले दिन तो नॉर्मल जैसे भूख लगती है वैसे ही नॉर्मल लग रही थी भूख।
कितने घंटे बाद? घी आप कितने बजे पीते थे सुबह?
घी पीने के करीबन घी करीबन सुबह मैं सवा छः में लेता था तो उससे करीबन करीबन बारह एक बजे मैं खाना खाता था। फिर बारह एक बजे भूख लगती थी उस टाइम खाना खाता था। और शाम में भी वैसे ही पहले दिन तो नॉर्मल बारह एक बजे खाया, शाम में फिर छः सात बजे। और दूसरे दिन ए, एक ही टाइम खाया था शाम में करीबन छः सात बजे। और तीसरे दिन तीसरे दिन भी नॉर्मली खाया था तो बारह एक बजे और शाम में फिर छः सात बजे के आसपास, सात से आठ बजे के आसपास। और हाँ हाँ
तो वो हजम होता था उस टाइम तक? ठीक। घी पीने के फिर बाद हमने आपको फिर आपने दही और ये सब लिया था ना, और फिर आपने वमन किया था।
हाँ। हम्म, दो दिन का मसाज था, उसके बाद फिर दही था और फिर वो था।
हाँ, तो लाइफ में फर्स्ट टाइम वमन किया आपने,
हाँ, इससे पहले नेचुरली था, मतलब नॉर्मल अगर कुछ खा लिए इधर उधर का तो हाँ।
तब उल्टी उसको छर्दी बोलते हैं।
हाँ या सर।
वमन एक वमन मतलब प्रोसीजर होता है, ट्रीटमेंट किया जाता है, जानबूझ के हम वो ट्रीटमेंट करते हैं। और छर्दी मतलब कि वो बीमारी के कारण उल्टी होना बार बार ऐसा।
हम्म।
तो वो कब होता था आपको, कौन सी चीज़ थी जिसको खाने से उल्टी होती थी?
ऐसा कोई पर्टिकुलर चीज़ नहीं था, मतलब कभी सर दर्द किया ज़्यादा तो उल्टी हो जाता था, ऐसा था।
हम्म।
बचपन में जब सर दर्द किया तो उल्टी हो जाता था, मतलब मोस्टली सर दर्द करने के कारण उल्टी होती थी।
तो उल्टी होके अच्छा लगता था?
हाँ।
ठीक। सो अभी जब जिस दिन हमने आपका वमन किया तो वो क्या एक्सपीरियंस था, क्या क्या हुआ उस दिन आपको? कुछ खट्टा कड़वा पानी निकला, गले में जलन हुआ, क्या क्या हुआ?
हाँ। हाँ, पहले मतलब शुरुआत में थोड़ा खट्टा जलन ये सब था, उसके बाद थोड़ा कड़वा ये सब आया पानी, उसके बाद नॉर्मल मीठा पानी का उल्टी हो रहा था।
लगभग थ्री फोर्थ बाल्टी आपने आधे से लेके थर्ड फोर्थ थ्री फोर्थ बाल्टी आपने उल्टी किया था, है ना?
हाँ। हाँ।
तो उसमें पूरा खट्टा कड़वा पानी वो सब निकल गया था।
हाँ।
ठीक। अभी वमन करने के बाद क्या एक्सपीरियंस है आपका? एसिडिटी अभी होती है?
एसिडिटी अभी नहीं होती, पहले होती थी कि मतलब ज़्यादा देर अगर भूखे रह जाएं तो एसिडिटी काफ़ी एसिड रिफ्लक्स आता था, अब वो नहीं है।
हाँ, अभी नहीं है।
हाँ।
और जो गले में जलन वलन होती थी वो
नहीं नहीं, वो बंद है, वो ख़त्म है अभी।
वो अपनी बंद है।
हाँ।
ठीक है। फिर आपने बोला था भूख नहीं लगती थी, तो फाइनली अभी थोड़ी बहुत भूख लगने लगी?
हाँ, अभी थोड़ी बहुत भूख लग रही है अभी।
हाँ, आज जबकि तीसरा ही दिन है और पाँच छः दिन बाद आपकी भूख और खुलने लगेगी, है ना?
हम्म। हाँ।
एसिड के रिफ्लक्स ऐसे कुछ आ रहे हैं? नहीं है।
नहीं नहीं, वो ख़त्म।
स्किन की ड्राइनेस कैसी है?
अभी स्किन ड्राई नहीं है, अंदर और बाहर दोनों से अभी मतलब रुखा था।
रुक्षता, रूखापन निकल गया है, है ना?
हाँ।
ठीक। बाल पे अभी अपन बस्ती जब शुरू करेंगे तब काम करेंगे और वेट गेन पे तब काम करेंगे।
ओके।
अभी आपका बस्ती ट्रीटमेंट जो बाकी है, है ना?
हाँ।
और सिर का दर्द कैसा है? अभी सिर दर्द हो रहा है आपको?
नहीं, इधर तो अब तो इधर कुछ दिनों से सर दर्द नहीं है।
और दाएं बाएं आपने बोला था आंख के पीछे की तरफ दर्द होता था, वो दर्द नहीं?
नहीं नहीं, वो ख़त्म है।
पिंपल्स जो होते रहते थे अभी ऐसा कुछ नहीं।
हाँ, पिंपल्स तो अभी नहीं है।
सो वमन का क्या ओवरऑल पंचकर्म में जो वमन नाम का ट्रीटमेंट किया उसका क्या एक्सपीरियंस रहा आपका?
अ, पहले थोड़ा
अच्छा लगा नहीं लगा, एकदम क्या था, फर्स्ट टाइम था, अजीब लगा, कैसे लगा?
हाँ, पहले थोड़ा स्ट्रेस था, बाकी वो करने के टाइम तो उतना स्ट्रेस नहीं लगा, मतलब थोड़ा लग रहा था डर, लेकिन अभी ठीक है, अभी कोई प्रॉब्लम नहीं है।
अभी ठीक है। अभी कोई कमजोरी, थकान वकान कुछ नहीं?
नहीं नहीं, ऐसा कुछ दिक्कत नहीं है।
आप अप अप एंड डाउन सब नॉर्मल कर पा रहे हो और बॉडी में कोई भी वीकनेस ऐसा कुछ भी नहीं है, राइट?
हाँ हाँ। नहीं नहीं।
एनर्जी लेवल अच्छा लगता है, फेस पहले से ज़्यादा आपका फ्रेश दिख रहा है, है ना?
हाँ। अच्छा।
क्लीन भी दिख रहा है आपका और आपके भाई दोनों का।
हम्म।
ठीक है, चलेगा। तो ये हैं आदित्य आनंद जी और आज ये बैंगलोर में आप रहते हैं अभी, है ना?
हाँ।
तो आज ये बैंगलोर जाने वाले हैं, इसके बाद हम इनका बस्ती करेंगे और अगर इन्होंने प्रॉपर बस्ती का ट्रीटमेंट फॉलो किया तो एट टू टेन मंथ्स में, आठ से दस महीने में आपके बाल और वेट वेट हम सब पुट ऑन कर पाएंगे।
ओके।
चलेगा, थैंक यू.
नमस्कार।